गैस थेंक यू पर वाचिंग वहाशिंग लाइक करो सबसक्राइब कर ये एफ हलो गय्स वैल्कम बैग आज के नए ब्लोग में और आज का ब्लोग कुछ स्पेसल होने वाला है गाइस चैसे कि मैंने बोला आज का ब्लोग इस पेसल क्यों होने वाला है वो आप लोग आगे देखोगे जो कि आज मैं आपको लेके जा रहा हूं यहां के आइकॉनिक जगा पे तो बने रही है वीडियो में तो चलो आपको दिखाते हैं जलकियां यह देखो गाइस अगर आपको मेरे पीछे दिख रहा होगा और आप पहचान गए कि वो जगा कौन सी है तो वीडियो में आगे भी देखते रहो चलो चलते हैं आप पहचान गए कि मैं कहां जा रहा हूं जा रहा हूं मैं फेमस ब्रीज आफ लंडन जिसका नाम है टावर ब्रेज और आप मेरे पीछे देख पा रहा हूंगे जो सबसे उची बिल्डिंग आपको देख रही वह दसार्ड यहांके सबसे हाइस्ट बिलिंग और इसके ठी अपोजिट इस सामने टावर ब्रेज तो यह देखो सामने आपको देख रहा होगा तो गाइस यह हैं लोगों की सबसे पसंदिदा जगा जब लोग लंडन आते तो ऐसा कोई नहीं होगा कि जो यहां नहीं आता ठीक है और जायतर लोगों को मैंने यह देखा कि यहां आते ना तो सबसे पहले भाई यहां पर आके और एक पिक्चर तो जरूर वह अपनी सोचल मेडिया पर डालते डालते हैं यह रहा लंडन का आइक टावर प्रेज तो गाइस देख रहे होगे आप मेरे पिछे टावर प्रेज और यहां आके जो एक फील आता ना एक दम जब लोग लंडन आते ना तो सबसे पहले उनके दिम टावर प्रेज के सामने खड़े हो एक अलग सा फील सुकून सा मिलता है ठीक है और यार जो भी ना यह अंग्रेज ना बड़े एडवांस थे यार अठारसो चौराने में इन्होंने यह ब्रीज बनाया और इसका इस्ट्रक्चर देख लो यार उस टाइम पर मतलब इनके प पनाया उसके उपर आप वॉक कर सकते हो तो आपको आगे भी दिखाऊंगा वीडियो में उधर चलेंगे पुरा व्यू सूट करेंगे तो बने रहे हैं वीडियो में अगर आपको मिलाने जा रहा हूं मेरे एक फ्रेंड से इसका नाम है प्रया एक प्रया प्रया माठी ऐसमने हं पाट करते से ठीक है और भाई कैसा है खाना खाया नहीं खाया तो यह ना और यह जो वह बोलता है ना हसी तो आती यह बंधा ट्राइब कर रहा है ठीक है सबसे बड़ी बद्ध यह लोग आपको पता होगा इनका तो आपको लग रहा होगा ना कि यार वारिस का मोशन है फोड़ा अंधेरा अंधेरा सो आ रहा है वीडियो में तो यार अगर आप यू के आ रहे हो ना तो इस मौसम की ना आपको आदत बनानी पड़ेगी ठीक है और एक बार आपको इसकी आदत पड़ गई ना तो फिर मतलब आप एकस्पेक्टी नहीं करते हैं कि धूप आएगी नहीं आएगी आपको फ़रक नहीं पड़ता है तो चाह में भी लाइन में लखते हैं तो चलो बैठते हैं इसके उपर इ silicone है इस धूफ चला भै कि हो एधार में तो भी चलते हैं डावर बैज के ऊपर यह आप देख रहे होंगे यह जो बसे चल रही है यह टावर ब्रिज के ऊपर की रोड है और आप देख रहे हैं मेरे पिछे टावर ब्रिज तो इसके डाइमेंशन की अगर मैं बात करूँ उस टावर से लेके इस टावर तक इसकी जो लंबाई है वो 800 फिट है और इसकी अगर हाइट के बात करें तो वो 213 फिट के हाइट है तो गाइस जैसा कि आप देख रहे हैं मैं हूँ टावर ब्रिज के उपर और यह नीचे जो आप नदी देख रहे हैं यह है थेम्स रिवर और यह जो टावर ब्रीज है यह एक आईकॉनिक ब्रीज है लंडन का और उसके साथ-साथ इनके ट्रांसपोर्टेशन में बहुत बड़ी हेल्प करता है क्योंकि आप होना यह यहां का लंडन का एक मैं बोलू तो सबसे ज्यादा टूरिस्ट का टूरिस्ट अट्रेक्शन है इसको जो है ना गेट ऑफ नंदन के नाम से जाना जाता है ठीक है आप देख पा रहेंगा अब कभी भी आओगे ना यहां पर आपको चारों तरफ भीड दिखेगी कोई दिन नहीं चाहिए आप विकेंड में आओ भीच आओ हमेशा यह खुल रहता है अब है अब हुआ है अब हुआ हुआ है इन दा मिडिल आ प्रेच जैसे आप देख पा रहे हैं और यह उपर आपको देख रहा है ना इस पे इसके अंदर म्यूजियम है और इसके ना यह अब है और मैंने सुनाए कि कोहिनियर लाके इंडिया से लेके आए थे ना वह इसी के अंदर रखा हुआ है मैं आपको अंदर जाके भी दिखाता है लेकिन यह लोग आपे कैमरा अलाव नहीं करते ठीक है और मैं भी यहांके इसके बीचों बीच खड़ा हूं यह देखो आ होता है जैसे बाइब बोट आती सामने से बहुंत देख हो ख 2007 यह pear कोड़ आती आती है यह कोई क्रूज यह जब कता है out अब बीच के और उस ना इस बीच के बारे में आपको एक बद बताऊना लोगों के दिमाग में ना एक misunderstanding रहती है और वो मैंने बहुत से लोगों के साथ यह चीज नोटिस की है लोग ना इसको ज्यादतर नाम से बुलाते लंदन ब्रिज जबकि लंदन ब्रिज जो है ना वो अलग है लंदन ब्रिज ना इसके अपोजिट में उस तरफ यहां से मतलब आपको अगर आप करत बात करें इसके नेरबाइ ट्यूब स्टेशन की अगर आप पहली बारा आ रहे हो यहां पर नेरबाइ ट्यूब स्टेशन की बात करूं मैं तो अगर आप जुली लाइन से आरें जहां पर नॉर्डण लाइन जो इसके नेरवाइट यूट स्टेशन है जो सबसे निरेस्ट आप तावर हिल और दूसरा स्टेशन है वह है लंड़न बिज वाली साइट उसका नाम है लंड़न ब्रीज स्टेशन आप यह दोनों में से खिसी पे भ करना है और आप पहुंच आओगे टावर प्रीज के तो आपको यहां पर यह वाली बिल्डिंग दिखेगी और यह जो बिल्डिंग है ना यह कभी इनकी जेल हुआ करती थी यहां पर ना कैदियों को रखते थे ठीक है जब यह पूरी दुनिया पर राज करते थे तो जहां-जहां इनके मतलब जो इनके खिलाफ होते थे या फिर मतलब जो यहां पर आके इनके अगेंस्ट कुछ भी प्रोटेस्ट करते थे तो यह उन लोगों को ना इसके अंदर रखते थे यहां की सबसे बड़ी जेल थी और आ और मैं ऐसे वीडियो आपके लिए ले के आता रहूंगा तो प्रिया is here okay what do you want to say to my audience guys thank you for watching Hindi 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 speaking Hindi okay like check subscribe yes and see you in the next next blog and I hope we will do more blogs together यह अवाल, अवाल दो करेंगा जो रहता है जुआ है झाल